आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील बिश्नोई और स्टार IQ YouTube channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरे दोस्तों, बहुत दिनों से मुझे एक छोटी सी चीज़ का इंतज़ार था। हो सकता है ये किसी के लिए छोटी चीज़ हो, पर मेरे लिए ये बहुत बड़ी चीज़ थी, तो मैंने इसका कई दिनों से इंतज़ार किया था और आज ये चीज़ जो है ना वो पूरी हो गई है। किस चीज़ का इंतज़ार था सर आपको? मुझे इंतज़ार था इसका। ये है यूट्यूब का प्ले बटन, सिल्वर बटन, तो पहुंच चुका है अभी हाल ही में राधे रानी की कृपा से। 30 नवंबर को 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे हुए, 30 नवंबर 2023 को, और आज 19 दिसंबर को मेरे पास ये रिसीव हो गया है। इतने दिनों के बाद क्यों सर? क्योंकि YouTube की पॉलिसी होती है कि जब आपके 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे होते हैं तो उसके 8 से 10 दिनों तक आपका चैनल है वो पूरा का पूरा रिव्यू किया जाता है, चेक किया जाता है कि कभी आपने कोई ऐसी चीज़ तो नहीं डाली जिसकी वजह से आपके चैनल पे कोई स्ट्राइक आई हो, कॉपीराइट स्ट्राइक आई हो, किसी का कंटेंट आपने कॉपी करके डाल दिया हो, कोई ऐसी चीज़ जो गलत रही हो, मिस यूँ कहिएगा गाइडेंस वाली कोई चीज़ रही हो, अनलॉफुल रही हो, अनएथिकल चीज़ रही हो, ऐसे करके कुछ नॉर्म्स होते हैं, तो उन सबको चेक किया जाता है। तो 10 दिन तक रिव्यू करने के बाद में अपना चैनल बिल्कुल हेल्दी था, कोई कॉपीराइट नहीं था, कोई कॉपी कंटेंट नहीं मिला, एकदम सही ओके रहा। और हम लोगों को फिर फाइनली एक eKYC के बाद में ये फाइनल सिल्वर बटन पहुंच गया। तो चलिए इसकी ओपनिंग कर लेते हैं और ऐसे ही राधे रानी की कृपा बनी रही तो हम लोग शायद जल्द ही यहाँ पे गोल्ड और प्लेटिनम बटन की भी अनबॉक्सिंग करें, है ना। चलिए सो देखते हैं ये कैसा आया होगा बटन दिखने में। अब तक तो हम लोगों ने लोगों के ही पीछे लगे हुए बटन देखे थे, आज अब खुद का है तो इसको देख लेते हैं कि एक्चुअली ये कैसा है दिखने के अंदर, है ना। चलिए सर जी, पहले आप ही के सामने ओपन कर देता हूँ। फॉर्म तो बहुत अच्छी है, ठीक है ना, ये फॉर्म है, ठीक है सर जी। और इसके साथ में क्या आया है? इसके साथ में एक छोटा सा कार्ड है, इस पे लिख रखा है कि बहुत बहुत बधाई हो आपको, आपने ये कारनामा कर दिखाया 1 लाख वाला, ठीक है। अच्छा, इसके बाद में एक छोटा सा ये सर्टिफिकेट है, इसके ऊपर यही लिखा है कि आप लोगों ने 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे किए वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है ना। नील मोहन यूट्यूब के CEO है, उनके फाइनल ई सिग्नेचर जो होते हैं ये इस टाइप का है, थोड़ा सा पास से भी देख सकते हो, ठीक है। चलिए अच्छी बात है। और उसके बाद में ओहो, जिसका था हमें इंतज़ार वो पहुंचा है हमारे पास में। और भी कुछ है क्या? और कुछ है नहीं, इसमें तो खाली है ये, और तो नहीं है। और है, ये रहा आपका एक बटन। चलिए सर जी, वाह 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 वाह, यार सोचा था उससे ज़्यादा मोहब्बत वाले प्यार है। लिखा हुआ है ना अपना नाम चैनल का, Star IQ Education, ठीक है ना। ठीक है sir ji, Star IQ Education. और ये तो बहुत ही प्यारा है यार, इसके अंदर तो मुंह भी दिख रहा है, मतलब इसको मिरर की तरह यूज़ कर सकते हैं। पीछे इसके अंदर टांगने के लिए भी दे रखा है, जैसे मूर्तियों के अंदर होते हैं, ठीक है ना। तो अब इसे हम टंगाए रखेंगे। कहाँ सर, यहाँ? अरे नहीं भाई, यहाँ थोड़ा ना, इसको कहीं पे लगा देंगे। चलिए सर जी, बहुत अच्छी बात है, शुक्रिया राधे रानी को। अच्छा, आगे इन्होंने कुछ कहा है, एक छोटा सा कार्ड भी दिया है। कार्ड ये है क्या कि रिकॉग्नाइज your team. पहले तो ये आएगा तुम्हारा, अब आप आगे आते हो तो ऐसा आ जाएगा, और फिर आगे आते हो तो हमारा एक ऐसा बटन भी है, रिवॉर्ड प्लैटिनम बटन, ये भी आ जाएगा। तो ये छोटी सी बात थी जो मैंने आप लोगों के साथ में फ़िलहाल शेयर कर दी। अब थोड़ा सा मैं और आगे लेके चलना चाहता हूँ इस बात को। ये तो चलो ठीक है, निरंतर और मेहनत करेंगे और अच्छा जाएगा और अच्छा रहता है, ठीक है ना। आप लोग भी निरंतर मेहनत करते रहना, इस परिवार को और आगे बढ़ाते रहना, ठीक है ना। आप भी शेयर करते रहना Star IQ YouTube channel को। हाँ, मैं ये कहना ज़रूर चाहूँगा कुछ बच्चों को कि जो अभी जैसे HTET का एग्ज़ाम हुआ था थोड़े दिन पहले, HTET का एग्ज़ाम हुआ तो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे थे, एग्ज़ाम पास में आता था पढ़ाई कर लेते हैं। नया साल वैसे आ रहा है 2023 जो है ना, ये लगभग पूरा हो चुका है। तो 2024 को आप लोग किस रूप से देख रहे हैं वो देखना है आपको। सबसे पहला तो ये आपको देखना है कि आप लोग जो प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, प्रिपरेशन में क्या होता है कि आप ना प्रिपरेशन करते हैं अप एंड डाउन्स वाली। अप एंड डाउन्स वाली मतलब क्या है कि जब आपके एग्ज़ाम पास में आते हैं तब तो आप बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से तेज़ तरार होकर पढ़ने लग जाते हैं। ये मैंने फील किया थोड़े समय पहले, पिछले साल एक CET का एग्ज़ाम हुआ था, उसमें मैंने देखा था कि बच्चों ने किस तरीके से पढ़ाई की थी, मतलब एकदम पागल होकर पढ़ने लगे थे उसके अंदर। फिर CET का मेंस पेपर आया, उसके लिए बहुत तेज़ी से पढ़े। फिर ग्रुप D का आया, फिर पढ़े। अब HTET आया तो पढ़े, पेपर आया तो पढ़े, वरना नहीं पढ़े। और इनमें सक्सेस उनका ही मिल रहा है जो लोग लगातार पढ़ रहे थे। ऐसे नहीं पढ़ाई होती है, थोड़ा अपने आप को सुधारो, ठीक है ना। अपने आप को ना ये इस लपेटे में मत लेके आओ कि जब पेपर आए 15 दिन पहले तब आप आ जाओ, फिर आप पढ़ने लग जाओ, फिर आप ये कहो कि सर मुझे 15 दिनों में पटवारी बना दो, 20 दिन में ही लगा दो, अभी मैंने कुछ नहीं पढ़ा था आज तक, बस इतना ही पढ़ना है मैंने, तो ऐसा नहीं होता है। अच्छा, आप कहते हो कि सर मेरे को ना वक्त नहीं मिलता है। देखो यार, वक्त तो ना 24 घंटे ही है सबके पास में, ऐसा तो है नहीं कि हर किसी के पास में कोई अलग अलग से टाइम निकला हुआ है। सबके पास ही उतना ही टाइम है, जितना टाइम आपके पास है उतना ही टाइम मेरे पास में भी, हर किसी के पास में बराबर बराबर ही समय होता है। तो समय को कैसे यूटिलाइज करना है ये तुम पे है। पहली तो बात यह है कि एक तो अपने आप का ख्याल ज़रूर रखो, अपने अपने मन को हेल्दी रखो। अगर आपके अंदर छोटी मोटी चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए क्या है कि हम सब इंसान के अंदर कुछ चीज़ें होती है, जैसे कि एक आता है, एक ईगो हो सकता है, एक एटीट्यूड हो सकता है, एक हो सकता है नाराज़गी हो सकती है किसी से, एक हो सकता है किसी चीज़ का जो है ना लत हो सकती है। अगर ये कोई चीज़ें तो इनको हटाओ। अगर भगवान के मंदिर में जाके कुछ मांग सकते हो ना, तो एक ही चीज़ मांगना कि हे भगवान कभी अहम ना आने देना, घमंड ना आने देना। कोशिश यही करना, ठीक है ना, कि बस कृपा आप ही की है, कुछ और है नहीं इसमें। एक तो ये कुरीतियाँ हैं अगर अपने अंदर, तो उनको दूर करो, कम करो। एकदम से दूर तो नहीं होती है, लेकिन थोड़ा कम करो। दूसरा पता है क्या चीज़ है, हमारे अंदर ना एक हार्मोन होता है, उस हार्मोन का नाम है आरामखोर हार्मोन। ये बात मैं कई बार कहता हूँ कि आरामखोर हार्मोन जो है ना, ये बड़ा ख़राब है। ये हमें टेम्परेरी हैप्पीनेस देता है, क्षणिक सुख देता है हमें ये, और ये क्षणिक सुख जो है ना, ये बहुत ख़राब करता है। थोड़ी देर के लिए फ़ोन देख लूँ, थोड़ी देर के लिए सो जाऊँ, थोड़ी देर के लिए बातें कर लूँ, थोड़ी देर के लिए ये कर लूँ, थोड़ी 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 देर वो तुरंत ज़्यादा कब हो जाती है। थोड़ा कांस्टेंट होके पढ़ाई करो, पढ़ाई करो, थोड़े दिन तक ही पढ़ना है, ऐसा नहीं कि बहुत लंबा पढ़ना है आपको। आपको 6-7 महीने 8 महीने ऐसा लगातार थोड़े दिन के लिए पढ़ना है। आपको देखो यार अच्छे से पता है कि सिलेबस फिक्स है, रीजनिंग है, मैथमेटिक्स है, इंग्लिश है, हिंदी है, कंप्यूटर है, जीके है, हरियाणा जीके कह लीजिएगा और या नॉर्मल जीके कह लीजिए, दोनों जीके कह लीजिएगा, और करंट अफेयर है। करंट अफेयर का बहुत अच्छा सोर्स देखो, haryana current affairs के लिए आप कहीं मत भटको, अपना डेली का एक चैनल आप फॉलो करे रखो, कोई दिक्कत नहीं है। और ये बात ऐसा नहीं है कि आपको लगे कि ये बहुत अलग है, अजीब है, मेरे लिए ठीक नहीं है, तो आप उसको क्विट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप ज़बरदस्ती रहो यहाँ पे, लेकिन अगर आपको लग रहा है मेरे लिए ठीक है तो सही है। और वैसे पता करंट अफेयर्स के लिए सबसे बेस्ट सोर्स होता है कि डेली न्यूज़पेपर पढ़ो। मैं भी डेली न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ, एक नहीं पढ़ता मैं, बल्कि कई सारे अखबार पढ़ता हूँ रोज़ के। मतलब बहुत सारे न्यूज़पेपर ऑफलाइन ऐसे मंगवा लेता हूँ या लाइब्रेरी जाके पढ़ लेता हूँ कहीं, ठीक है ना। मतलब बहुत सारे ऐसे टीचर्स की नॉन लाइब्रेरी है तो उनकी या तो लाइब्रेरी में जाके पढ़ लेता हूँ या खुद मंगवा लेता हूँ। और ज़्यादातर मैंने सब्सक्रिप्शन ले रखे हैं ऑनलाइन सब इनके न्यूज़पेपर के, तो इनके पूरे पूरे ईयरली पैक ले रखे हैं, तो मैं पढ़ता रहता हूँ न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर पढ़ना मुझे बहुत पसंद है। मेरा सबसे पसंदीदा काम जो है ना, वो या तो न्यूज़पेपर पढ़ना है या बुक्स पढ़ना है, और तीसरा मेरा सबसे पसंदीदा काम मुझे गज़ल सुनना बहुत पसंद है, तो मैं गज़लें सुन लिया करता हूँ। ठीक है, चलो वो तो अलग पार्ट हो गया। पर मुद्दई बात में फिर ये आती है कि आप न्यूज़पेपर पढ़ो डेली, सबसे अच्छा सोर्स है करंट अफेयर का, और कोई आपको ज़रूरत ही नहीं है किसी चीज़ की। आराम से उसको रेगुलरली पढ़ते हो, और अखबार को अखबार की तरह ही पढ़ना, कोई ऐसा नहीं कि उसमें से क्वेश्चन निकालने की तरह पढ़ना, अपने आप ही चीज़ें याद होने लग जाएगी, खुद ही करंट अफेयर के टीचर बन जाओगे तुम। दूसरी बात ये आती है कि आपको अपने सब्जेक्ट का जीके में क्या है कि जीके बहुत वास्ट है अपने आप में। जैसे उसके अंदर हिस्ट्री आता है, जैसे पॉलिटी आता है, जैसे ज्योग्राफी आता है, जैसे उसके अंदर इकोनॉमिक्स आता है। इकोनॉमिक्स तो चलो ठीक है, ले दे के आपका करंट अफेयर से रिलेट करता है एग्जाम में आजकल तो, पर ठीक है बेसिक भी उसका पता रहना चाहिए आप लोगों को।
अब ये कि ये वो सब्जेक्ट हैं जिनको पढ़ने के लिए सबसे अच्छा सोर्स क्या हो सकता है, तो सबसे अच्छा सोर्स वही होता है इनका NCERT होता है। आप 6वीं क्लास की NCERT किताब उठा लो, बहुत ही बेसिक है, पहले चैप्टर से पढ़ोगे कोई दिक्कत नहीं, आसानी से कवर होगी आपकी। ये सहारा आप ले सकते हो। वैसे जैसे किसी बच्चे को एकदम बेसिक से कुछ मतलब प्रॉब्लम हो रही है, अपना भी Star IQ Education जो एप्लीकेशन है या वेबसाइट है वहाँ पे आधारशिला बैच है, आप उस आधारशिला बैच से अपनी आधार बना सकते हो। एकदम बिल्कुल बेसिक से ही पढ़ा रहा हूँ, एक एक चीज़ें बारीकी क्लियर हो रही है। अपनी अफोर्ड कर सकते, कोई इशू नहीं, कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप किसी बैच में आओ एनरोल ही करो। भाई आप कर सकते हो एनरोल तो कर लीजिएगा, नहीं कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप खुद भी पढ़ सकते हो, कोई इशू नहीं है, पढ़ना तो है ही आप लोगों को। ठीक है सर। मैथमेटिक्स की बात करें, अगेन वही मैथमेटिक्स के लिए भी आप स्कूल वाला बुक मैथ उठाओ, उसी के अंदर जो बेसिक चीज़ें दे रखी थी ना, एज it is वही पेपरों में आता है, कोई बाहर से ज़्यादा चीज़ नहीं आती। 10th level तक का आप मैथ पढ़ लो, बहुत ही सिंपल, आप उसको कवर कर दो अच्छे तरीके से, नोट्स बना लो, फिर किसी एक कोई मार्केट की किताब ले आओ, उसे प्रैक्टिस सॉल्व करने लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही अब रीजनिंग तो आप ना आसानी से क्या है कि आप लोग किसी कोई टीचर आपको पसंद है, बहुत सारे टीचर्स हैं जो अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है ना, आपको लगता है कि मैं इनके टच में हूँ, उनका एक बैच ले लीजिएगा, या आप यूट्यूब पे पढ़ सकते हो, यूट्यूब पे पढ़ लीजिएगा, टॉपिक प्रिपेयर करिएगा, ये सब्जेक्ट केवल प्रैक्टिस का ही है। ऐसे करके अपने सारे सब्जेक्ट प्रिपेयर कर दो, अच्छे से नोट्स बना लो, 2 बार 3 बार इनको रिवाइज कर लो। अब आप क्या करो, मेरी सलाह मानो कि आप ना एक एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर फॉलो करो। आप ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर क्या है सर? एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर जो है ना एक्चुअली रोजगार समाचार पत्र है, ये हर हफ्ते आता है, हर हफ्ते निकलता है। आप ना गारंटीड 6-7 महीने इस न्यूज़पेपर को फॉलो करने लग जाओ, आपकी जॉब लग जाएगी ईमानदारी से। देखो अगर चाहिए तो आप उसके लिए बड़े ही डेडिकेटेड होकर प्रिपेयर करोगे तो ठीक लगेगा आपको। उसमें बहुत वैकेंसियाँ आती है, एक वैकेंसी 2 वैकेंसी आती है, कईयों में या 2-4 वैकेंसियों में आप लगता है कि यार मैं 2 वैकेंसी के लिए क्या अप्लाई करूँगा। अरे भाई तेरे को तो एक ही चाहिए ना, तेरे को 2 क्यों चाहिए, तेरे को तो एक ही चाहिए, तो एक के लिए एफर्ट डाल। हाँ डेडिकेटेड एफर्ट डालने पड़ेंगे, ठीक है ना। कुछ अभी सर कई बार होता है सर फॉर्म भरना है, इसके लिए पैसे क्यों लगाने। पढ़ाई के लिए सोचना नहीं होता है, बुक्स खरीदते समय, पढ़ते समय ये चीज़ें सोचना नहीं होती है। पढ़ाई के लिए पैसा एक्चुअली तुम लगा नहीं रहे हो, एक्चुअली तुम इन्वेस्ट कर रहे हो, ये फ्यूचर में तुम्हें बहुत ज़्यादा मल्टीपल होकर मिलेगा। कभी भी देखो पढ़ाई के लिए इतना मत सोचा करो कि यार मैं कोई सी किताब महंगी है, या ये कोई बैच महंगा है, या मेरी कोई ये क्या कहते हैं कोई फॉर्म भर रहा हूँ तो ये फॉर्म बहुत महंगा है। ये इन्वेस्टमेंट होती है। अच्छा पेपर क्यों देना सर, मेरी तैयारी नहीं है। तो एक बात बताऊँ यार, आप जब पेपर बैठते हो ना पेपर में, तो पेपर में आपको रियल पता लगता है कि क्या पेपर आया था, कैसा क्वेश्चन पेपर था और मुझे अगली बार कैसा प्रिपेयर होना है। सर मैं ऐसा तो मॉक टेस्ट में भी कर लूँगा। हाँ तो मॉक टेस्ट में कर लेगा, लेकिन वो माहौल नहीं मिल पाएगा। सारा मज़ा माहौल का ही होता है, सारा खेल माहौल का ही होता है।
जैसे सर, जैसे एक एग्जांपल से समझिएगा, मैं मेरे स्टूडियो में अकेला ही हूँ, मुझे कोई पढ़ने से नहीं रोक सकता, पढ़ो आराम से, दिन रात पढ़ते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी क्या है कि मुझे आलस आ जाता है पढ़ते पढ़ते। मैं अपनी बात बता रहा हूँ, ऐसा मत सोचिएगा कि भाई सुनील सर पढ़ते ही रहते होंगे, मोटिवेशन होगा, तुम्हें मोटिवेट कर रहे हैं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। नॉर्मल इंसान हूँ, मेरे लाइफ में भी अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, मूड स्विंग्स होते रहते हैं कि भाई अब पढ़ना है, अब नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। हर इंसान है, कोई भी इंसान हो, लड़का हो, लड़की हो, बूढ़ा हो, बड़ा हो, हर किसी के मूड में बदलाव up and down, up and down चलते रहते हैं, हर किसी के साथ ऐसा होता है। अब बात यह आती है कि वो सब चीज़ कैसे अवॉइड की जा सकती है। वो अवॉइड की जा सकती है इस मूड को अप एंड डाउन से माहौल अच्छा बना के, माहौल अच्छा लेके। माहौल का मतलब देखो, अब यहाँ नहीं हो कि कई बार क्या होता है, मैं लाइब्रेरी चला जाता हूँ। लाइब्रेरी में क्या होता है, लाइब्रेरी में आप लोगों को जो है ना, लाइब्रेरी एक्चुअली पढ़ना नहीं सिखाती, लाइब्रेरी बैठना सिखाती है, ऐसा मुझे लगता है। माहौल दिखता है, सारे पढ़ रहे होते हैं, आप ही पढ़ लेते हैं, और क्या करें वहाँ पे। हालांकि कुछ कुछ लोग तो सो भी रहे होते हैं, पर फिर भी एक मन लग जाता है। अब वो है कि अपने आप को थोड़ा समझाना होता है वहाँ पे, या कोई और माहौल हो सकता है आपका, कई जगह पे बुक्स के बीच में बैठ के पढ़ लो आप, आपको लगता है जैसे कई कई ऐसी लाइब्रेरी होती है, जैसे नॉर्मल आजकल जो चली हुई है बैठ के पढ़ने वाली, कई ऐसी लाइब्रेरी जिसमें बुक्स पड़ी होती है। हमारे शहर में HAU की लाइब्रेरी है जो मुझे बहुत पसंद है, और इसके अलावा एक GJU की लाइब्रेरी है, मुझे वो भी बहुत पसंद है। तो वहाँ पे किताबों के बीच में जाके कहीं कुर्सी डाल के अपना बैठ लो, किताबें निकाल के और पढ़ने लग जाओ, ध्यान लग जाएगा आपका प्रॉपर, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो थोड़ा अपने आप पे काम करो, थोड़ा सा फोकस करो इन चीज़ों पे। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि आप अपनी बाकी की लाइफ से कट हो जाओ, कट ऑफ हो जाओ, नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना। जैसे सामान्य चल रहे हो वैसे चलते रहो। एक तो मस्त रहो, एक जितनी ज़िंदगी में खुशियाँ बटोर सकते हो उतना खुशियाँ बटोरो, ठीक है ना, एकदम मस्त होके, क्योंकि ज़िंदगी में यही वो समय है जिसमें आप मस्ती कर सकते हो। मस्ती के पड़ाव भी यही हैं, खुशियों के पड़ाव भी यहीं आ सकते हैं, एंजॉय कर सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो, क्योंकि एक उम्र के साथ ये सब चीज़ें होती है। पर क्रिटिकल कंडीशन ये है कि इसी उम्र में तुम्हें कामयाब भी होना है। तो फ़र्क ये है कि तुम लोगों को सबको बैलेंस करना पड़ेगा। ये नहीं है कि केवल केवल पढ़ाकू बनना है, वो भी बोरियत आएगी। मस्ती भी पूरी करो, घूमो फिरो, मूवी देखो, लेटेस्ट मूवी जो भी आती है मूवी सारी देख के आया करो, ठीक है ना। मेरे को ये मैं एक मानता हूँ कि इस चीज़ में मैं बहुत पीछे हूँ, मैं मूवी नहीं देख पाता हूँ, देखनी चाहिए हालांकि, ठीक है ना, नहीं निकल पाता वक्त, ठीक है, थोड़ा प्रोफेशनल लाइफ हो गई है तो नहीं हो पाता इतना। लेकिन मैं तुम्हें बता रहा हूँ मूवी देखो, ऐसा कुछ नहीं है कि मूवी देखने से कुछ गलत होता है, देखा करो। कई बार पेपर हरियाणा वाले तो पेपर में पूछ भी लेते हैं मूवी के बारे में भी, तो प्रॉपर मूवी देखो, घूमो, वेब सीरीज आती है वेब सीरीज देखो, दोस्तों से बातें करो, एक्सप्लोर करो, वो सब चलता है। पर हाँ, इनके चलते चलते अपनी पढ़ाई को भी बैलेंस रखो, तो करके आप थोड़े दिन ऐसे करो तो आपको बहुत अच्छा मकाम मिल जाएगा। एक तुमने वो ईगल वाली कहानी सुनी होगी ना, मैंने पहले भी आपको कभी बताई होगी कि बाज जो होता है वो बाज एक ऐसा पक्षी है जो बहुत लंबी दूरी तक देखता है, अपनी जगह से एक एक किलोमीटर आगे तक देख लेता है, सबसे ऊंचा उड़ता है, बहुत तीखी नुकीली चोंच होती है उसकी, <clears throat> कभी मरा तुड़ा मांस नहीं खाता, लेकिन वो सबसे लंबा उम्र जीता है, 80 साल तक जीता है। उसके जीवन में एक ऐसा वक्त आता है जब 40 एक साल का हो जाता है तो पंख बहुत भारी हो जाते हैं उसके, तो ऊंचा उड़ नहीं पाता। जो नुकीली चोंच थी वो चोंच मुड़ जाती है तो मरा तुड़ा मांस खाना पड़ेगा, ज़मीन पे आ जाता है। एक तो है उसके पास कि ज़मीन पे बैठा रहे, दूसरा ऑप्शन उसके पास में है वो अपनाता है, अपनी ही उसी चोंच से अपने पंख फाड़ लेता है वो, और अपनी उस चोंच को जो है ना घिस घिस के घिस घिस के पत्थर से तोड़ लेता है, ठीक है ना। पत्थर से चोंच तोड़ रहा है तो दर्द बहुत होगा, पंख फाड़ रहा है तो भी दर्द होगा। नई चोंच नए पंख आने, पक्षियों में आ जाते हैं, नई चोंच नए पंख आने में 6 महीने का वक्त लगता है और 6 महीने तक दर्द में रहता है, लेकिन अगले 6 महीने के बाद फिर से 40 साल जो है ना वो जवानी के जीता है। बस यही है कहानी छोटी सी कि आप भी अगर 5-6 महीने अपने आप पर स्ट्रगल कर लो, मेहनत कर लो, थोड़ी थोड़ी चीज़ों को बैलेंस कर लो। मैं तो ये कह ही नहीं रहा कि सब चीज़ों को छोड़ दो, बैलेंस करना है बस आपको, वो करना आना चाहिए कैसे करना है आप लोगों को। बैलेंस कर लो 5-6 महीने के लिए, उसके बाद में तो आगे 40 साल ज़िंदगी, अभी 30-40 साल बढ़िया गुजारने हैं आपको, तो यही एक तरीका है और कोई तरीका है ही नहीं आपके लिए यहाँ पे। समझ रहे हो आप लोग? डेली मेडिटेशन करो, अपने आप पे थोड़ा काम करो, ठीक है ना, और मन को शांत रखो, मुस्कुराते रहो, ठीक है ना। गलत मत बोलो अपनी जुबान से, कोशिश करो कि गलत वर्ड आपकी जुबान से ना निकले। जानने में और अनजाने में आपकी वजह से किसी का दिल ना दुखे, ऐसी कोशिश हमेशा करते रहो। जाने में और अनजाने में देखो क्या है कि हमसे कई बार गलतियां हो जाती है, अनजाने में भी दुखाया गया दिल गलत है। और ज़िंदगी में क्या है कि ज़िंदगी हर चीज़ का हिसाब लेती है, तो अब ये गलत काम किया और फिर गलत का फिर नतीजा गलत ही निकल के आ जाता है। तो इसलिए जाने अनजाने में कभी किसी का दिल मत दुखाओ और भगवान का नाम लो, पढ़ाई भी करो, ठीक है ना, और सीधे रास्ते जाना है आप लोगों को बढ़िया तरीके से पढ़ाई करनी है, ठीक है। चलिए, विश ऑल the best, हंसते मुस्कुराते ज़रूर रहना आप लोग, ख्याल रखना अपना आप लोग, ठीक है ना। एंड आप सभी को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं इस silver play button के लिए, ठीक है ना। Thank you so much dear, धन्यवाद।